पता है हम सब लोगों की लाइफ में एक ऐसा पॉइंट आता है जहां पर हमें ये डिसीजन लेना पड़ता है कि अब हमें गाड़ी लेनी है, और गाड़ी लेनी है तो आखिर कौन सी गाड़ी लेनी है। एंड I am sure कि आपने इस टॉपिक के ऊपर बहुत सारे वीडियोस देखे होंगे जहां पर आपको एक एक्सेल शीट के अंदर समझाया जाता है कि देखो आपको गाड़ी नहीं खरीदनी चाहिए, आपको ओला या उबर से जाना चाहिए, क्योंकि अगर मैं गाड़ी खरीदूंगा तो मेरा इतना कॉस्ट आएगा और अगर मैं ओला या उबर से जाऊंगा तो मैं इतने पैसे बचा लूंगा जिनको मैं मार्केट में इन्वेस्ट करके बहुत अच्छे रिटर्न्स कमा सकता हूं। लेकिन जो एक्चुअल चीज़ है जो लोग भूल जाते हैं वो ये होती है कि जब हम लोग गाड़ी खरीदने होते हैं ना, तो उस टाइम पर हम लोग एक्सेल शीट खोलकर कभी भी ये कैलकुलेशंस नहीं करते हैं, क्योंकि जब गाड़ी लेनी होती है तो वो जो डिसीजन हम लोग लेते हैं वो हम यूटिलिटी के परसेप्शन से लेते हैं, यूटिलिटी के पर्सपेक्टिव से लेते हैं कि यार हमारी यूटिलिटी क्या है, हमें गाड़ी आखिर चाहिए क्यों है। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताऊंगा जिसके अंदर कोई एक्सेल शीट नहीं, कुछ भी ऐसा नहीं होगा जो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होगा, और आप इस वीडियो के बाद एक बहुत ही स्मार्ट डिसीजन ले सकते हो कि आपको आखिर गाड़ी लेनी चाहिए या नहीं लेनी चाहिए, और अगर लेनी चाहिए तो कौन सी गाड़ी लेनी चाहिए। मूविंग फॉरवर्ड, सबसे पहले तो आपको ये चीज़ समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये सबके लिए है कि पहले तो आप अपने आप से ये सवाल पूछो कि आपको गाड़ी आखिर क्यों चाहिए। आपका वाई क्लियर होना चाहिए गाड़ी का। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि ज़्यादातर लोग गाड़ी सिर्फ इसलिए लेना चाहते हैं क्योंकि उनके दोस्त यारों के पास है, या फिर उनके सर्कल में बहुत सारे लोगों ने गाड़ी ले ली है और अब उनकी एज हो रही है तो उनको गाड़ी लेने की ज़रूरत है। एंड ज़्यादातर अगर आप देखोगे ना तो जो यंगस्टर्स हैं, जो 18, 19, 20 साल के हैं, उनको गाड़ी इसलिए चाहिए होती है क्योंकि उन्हें कॉलेज गाड़ी से जाना होता है। सबसे पहले आप खुद से ये पूछो कि आपको गाड़ी आखिर चाहिए क्यों है, आपकी यूटिलिटी क्या है उस गाड़ी को परचेज करने की। अब सबसे पहले मान लो आप गाड़ी ले रहे हो, और यहाँ पर मैं पापा की दिलाई हुई बात नहीं कर रहा, यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ कि अगर आप अपने पैसों से गाड़ी खरीदने जा रहे हो तो, तो यहाँ पर आपको कंसिडर क्या करना है। सबसे पहले एक वाइज डिसीजन लेने के लिए ना आपको देखना पड़ेगा कि आपकी आखिर पोजीशन क्या है। और यहाँ पर पोजीशन का मतलब है financial पोजीशन, कि आप इस वक्त कितना पैसा आपके पास है गाड़ी लेने के लिए। क्योंकि देखो जो गाड़ियां हैं ना, गाड़ियां आपको ईएमआई पर भी मिलती है, ठीक है। तो कहने का पॉइंट ये है, मान लो अगर आपकी जेब में इस वक्त सिर्फ 2 लाख रुपए है ना, तो भी आप इजीली ईएमआई के ऊपर एक 8 से 16 लाख तक की गाड़ी आराम से उठा सकते हो। क्यों? क्योंकि आपको ईएमआई मिल जाएंगी और बहुत सारी नई नई स्कीम्स भी आ गई हैं जिससे आपके लिए ये कार्स खरीदना बहुत ज़्यादा आसान हो गया है। तो सबसे पहले आप अपनी financial पोजीशन चेक करो। अब ये चीज़ कैसे समझ में आती है कि हमारी financial पोजीशन सही है गाड़ी लेने के लिए या नहीं है? देखो इसका भी मैं आपको एक तरीका बताता हूँ, समझने की कोशिश करो। अगर मान लो आपको गाड़ी लेनी ही है और फॉर सपोज आपकी मंथली इनकम 2 लाख रुपए की है, तो ये चीज बहुत ही आइडल है। अगर आप इस चीज को प्रैक्टिस करते हो तो आपके बहुत सारे पैसे बचेंगे और आप एक फाइनेंशियली स्मार्ट और वाइज डिसीजन ले पाओगे। अगर आपकी 2 लाख रुपए की इनकम है तो आपकी इनकम का सेवन एक्स, इससे ऊपर आपकी गाड़ी का प्राइस नहीं होना चाहिए एट एनी कॉस्ट। मतलब अगर आपकी 2 लाख रुपए की इनकम है तो आप 14 लाख रुपए से ऊपर की गाड़ी मत खरीदो। अगर आप महीने का 2 लाख कमाते हो, 14 लाख से ऊपर की गाड़ी मत खरीदो। अब ऐसा क्यों है? क्योंकि देखो, जब आप कार परचेज करने जाओगे ना, और अगर आपकी मंथली 2 लाख रुपीस की भी इनकम है, तो उस सिनेरियो के अंदर आपको 14 लाख की नहीं, आपको 20 लाख की गाड़ी भी आराम से मिल जाएगी। क्यों? क्योंकि ऑप्शंस बहुत सारे अवेलेबल हो गए हैं जहां पर आपको लोन पर आराम से गाड़ी मिल जाती है। तो लोगों को ये लालच आ जाता है कि यार कमाम 2 लाख रुपए ले रहे हैं, लेकिन हम लोग 20 लाख रुपए की गाड़ी उठा लेंगे। क्यों? क्योंकि हमारे सर्कल में लोगों के पास है, अच्छी लगती है और हमें ये गाड़ी पसंद आ गई है, हमें शौक है। बट आप समझने की कोशिश करो, अगर आप अपनी इनकम के 7 गुने से ज़्यादा महंगी गाड़ी खरीदते हो तो दो प्रॉब्लम्स आती हैं। पहला कि आपको प्रॉब्लम आती है ईएमआई पे करने में। इवन if आपकी ईएमआई कम भी है, मैं कहता हूं आपने 5 साल 6 साल की ईएमआई करा रखी है और आपकी ईएमआई का जो अमाउंट है वो आपकी सैलरी में बहुत कम भी है, बहुत ज़्यादा बड़ा भी नहीं है, बट स्टिल आपको प्रॉब्लम क्यों आती है मैं ये बताता हूं। क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि अगर आपने गाड़ी 20 लाख रुपए की ले रखी है तो आप रह 10,000 रुपए के मकान में रहे हो, ऐसा तो होगा नहीं, राइट। तो वहां पर आपने घर भी लिया होगा and there are very high chances कि अगर आपने घर लिया हुआ है तो वो घर भी या तो आपने रेंट पर ले रखा है, अगर आपने रेंट पर ले रखा है तो आप एक अच्छी जगह पर डेफिनेटली रह रहे होगे। अगर आप 20 लाख रुपए की गाड़ी उठा रहे हो तो, तो वहां पर आपका रेंट भी ज़्यादा जा रहा है, प्लस अगर आपने घर परचेज कर रखा है तो घर की आपकी ईएमआई भी ज़्यादा जा रही है। सो टेक्निकली देखने में मान लो आप 20 लाख रुपए की गाड़ी उठा रहे हो और आपकी महीने की 30,000 की भी ईएमआई बनती है, तो 30,000 की ईएमआई आपको 2 लाख रुपए की इनकम पर दिखेगी बहुत कम, बट क्योंकि आपके बाकी खर्चे भी हैं तो ये 30,000 आपको बहुत ज़्यादा हिट करेगा, आपको लगेगा ये 30,000 रुपये हर महीने। अब एक और इंटरेस्टिंग चीज़ है जो इसका दूसरा रीज़न है कि क्यों आपको नहीं लेनी चाहिए, वो रीज़न ये है कि चेंज बहुत तेज़ हो रहा है। हर चीज़ आज की डेट में टेक्नोलॉजी, बहुत सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा फास्ट बदल रही है, बहुत ज़्यादा तेज़ बदल रही है। So the point over here is कि मान लो आप बहुत ज़्यादा महंगी गाड़ी खरीद लेते हो, अब आने वाले टाइम में उसके 2 साल 3 साल के बाद ही कोई ऐसी गाड़ी आ जाती है मार्केट में जो उससे शायद आधे प्राइस की है और उसमें उससे बेटर फीचर्स भी है और वो उससे बेटर परफॉर्म भी करती है हर एक चीज़ में। तो आपको बहुत ज़्यादा अफसोस होगा कि यार मैंने अभी डेढ़ दो साल पहले गाड़ी खरीदी है और अब उस गाड़ी की कोई ज़्यादा वैल्यू नहीं रही। क्यों? क्योंकि मार्केट में नई सेगमेंट्स आ गए हैं जो कि इससे सस्ते भी हैं और इससे बेटर भी परफॉर्म कर रहे हैं। तो क्योंकि टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा फास्ट चेंज कर रही है और हम लोग इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ बढ़ रहे हैं, सो सो टेक्निकली स्पीकिंग अगर हम टेक्नोलॉजी की तरफ बढ़ ही रहे हैं और वो चीज़ बहुत ज़्यादा तेज़ बदल रही है, तो आपको समझना बहुत ज़रूरी है कि अगर आप इतना सारा पैसा किसी ऐसी चीज़ में फंसा दोगे जो कि शायद 2 साल 3 साल में बहुत झट से बदल सकती है, तो आपको पछतावा बहुत ज़्यादा होगा। अब coming to the next point कि वो चीज़ आपको जब भी आप डिसीजन ले रहे हो कि यार मेरे को अब गाड़ी लेनी ही लेनी है, तो उस सिनेरियो के अंदर आपको वो डिसीजन लेते वक्त कंसिडर क्या-क्या करना चाहिए, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्योंकि देखो, आप एक्सेल शीट पे अगर कुछ भी बना लोगे ना, मैं कहता हूं लोगों को ना लाख, दो लाख, तीन लाख, चार लाख रुपए से उतना फर्क नहीं पड़ता जब वो लोग गाड़ी खरीद रहे होते हैं, स्पेशली तब जब वो लोग दस लाख से ऊपर की गाड़ी खरीद रहे होते हैं। और मैं रीज़न बताता हूं इसका क्यों। क्योंकि देखो, अगर आप दस लाख से नीचे की गाड़ी खरीद रहे हो ना, तो आप यूटिलिटी को पहले देखते हो, कंसिडरिंग कि आप एक एसयूवी नहीं खरीद रहे, क्योंकि एसयूवी थोड़ी महंगी आती है। अगर आप दस लाख से ऊपर की गाड़ी खरीद रहे हो और वो गाड़ी हैचबैक या फिर सेडान है, तो उस सिनेरियो के अंदर आपके लिए यूटिलिटी भी मैटर करती है और आपके लिए उस चीज़ की शो वैल्यू भी मैटर करती है। आप मानो या ना मानो, ये सच्चाई है, आपके लिए मैटर करती है ये चीज़। अब यहाँ पर बात यह आ जाती है कि मान लो, देखो यहाँ पर मैं बिजनेसमैन की तो बात ही नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि उनके लिए सिनेरियो एकदम डिफरेंट है। अगर कोई बिजनेसमैन गाड़ी परचेज करता है, पहली बात तो उनको गाड़ी बहुत सस्ती पड़ती है, वाई? बिकॉज ऑफ डेप्रिसिएशन, और वो उसको एज एन एक्सपेंस क्लेम कर सकते हैं, तो वहां पर उनको पैसे बहुत बचते हैं, तो वहां पे वो बात नहीं हो रही। यहाँ पर बात हो रही है एक नॉर्मल मिडिल क्लास बंदे की जो कि गाड़ी लेने के बारे में सोच रहा है, जिसका बिजनेस नहीं है बहुत बड़ा। अब देखो, यहां पर पहली बात तो यह आ जाती है कि यूटिलिटी और शो, आप इस चीज को कंसिडर करते हुए दस लाख रुपए से ऊपर की गाड़ी खरीदते हो। सबसे पहले अगर आप अपने ट्वेंटीज में हो, बहुत ज़्यादा यंग हो, अभी अभी आपकी मैरिज होने वाली है या हुई नहीं है, या फिर अभी आप आपने जस्ट नया नया कमाना शुरू किया है, सबसे पहले आप ये देखो कि आपकी यूटिलिटी आखिर है कितनी, कितनी है। मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ। देखो, मेरे पास पर्सनल गाड़ी नहीं है और मैं आपको रीजन भी बताऊंगा कि मैं उसको क्यों नहीं यूज करता, आगे बताऊंगा, बट आप समझो। देखो, यूटिलिटी का मतलब मैं आपको समझाता हूं, not just in terms of कि यार एक जगह से दूसरी जगह जाना है। यूटिलिटी और बहुत तरीके की होती है। देखो, जब आप कोई गाड़ी परचेज करते हो ना, तो आप उस गाड़ी की ये चीज चेक करो, और ये चीज कोई बात नहीं करता इस चीज के बारे में और कोई चेक भी नहीं करता। कंजम्पशन वैल्यू, कंजम्पशन वैल्यू का मतलब होता है आपने कोई प्रोडक्ट खरीदा है, अब वो जो प्रोडक्ट है उसको आप कितने पीरियड ऑफ टाइम तक कंज्यूम करते हो। मतलब मैंने कोई भी चीज़ अगर खरीदी है तो उस चीज़ की जो वैल्यू है, जिस चीज़ के लिए मैंने पैसे दिए हैं, उसकी कंजम्पशन मैं आखिर कितने टाइम तक करूंगा। जैसे फॉर सपोज आप ये पीछे बोर्ड देख रहे हो, अब ये बोर्ड की जो कंजम्पशन है मेरी बहुत लंबी है क्योंकि मैंने इस पर बहुत लंबा काम करना है, राइट। तो ये चीज़ होती है आपकी गाड़ी की कंजम्पशन वैल्यू क्या है, और आपकी कंजम्पशन वैल्यू बहुत चीज़ों से डिटरमाइन होती है, जैसे कि आपका टेन्योर, कि आप कितने टाइम में अपनी गाड़ियां चेंज करते हो। दूसरा, आपने जो गाड़ी खरीदी है उस गाड़ी को आप यूज़ किस चीज़ के लिए कर रहे हो, मतलब कि आप उस गाड़ी को सिर्फ हाउस होल्ड पर्पज़ के लिए यूज़ कर रहे हो या आपको ऑफिस लेके जानी है।
तीसरा, उस गाड़ी में आखिर कौन कौन बैठता है, सिट, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, मेरे पास दो ऐसे लोग हैं मेरी लाइफ में जिनसे मैंने ये पूछा कि सर आपने ये जो गाड़ी ली है ये इतनी महंगी क्यों खरीदी है। सबसे पहले एक बंदा था जिसका रियल एस्टेट का बिजनेस है और बहुत बड़ा बिजनेस है, वो बंदा रोल्स रॉयस चलाता है, ठीक है, और वो रोल्स रॉयस उसके घर के बाहर ज़्यादातर खड़ी रहती है, उसको वो बहुत कम दिन अपने ऑफिस लेकर जाता है। तो मैंने उनसे पूछा कि ये छः साढ़े छः करोड़ रुपए की गाड़ी क्यों खरीदी है। उन्होंने बोला कि ये गाड़ी मैं उस दिन निकालता हूँ जिस दिन मेरे को कोई 10 करोड़ 15 करोड़ 100 करोड़ के क्लाइंट के साथ बैठना होता है। सो द पॉइंट इज कि ये गाड़ी मैं इसलिए लेकर जाता हूँ क्योंकि वो बंदा भी मेरी गाड़ी में बैठकर ही कहीं ना कहीं जाएगा, या हो सकता है कि हम दोनों को बैठकर कहीं जाना पड़ जाए। तो अगर मैं उसको एक 2-3 लाख रुपए की गाड़ी में बैठाकर कहीं पर लेकर जाऊंगा और मैं उससे करोड़ों की डील कर रहा हूं, तो वहां पर वो चीज़ मेरे लिए बहुत ज़्यादा लॉस मेकिंग है, क्योंकि उस बंदे को मेरे ऊपर ट्रस्ट ही नहीं होगा कि तू खुद 5 लाख की गाड़ी में घूम रहा है, तू क्या मेरे को करोड़ों की डील करके देगा। ये पॉइंट है। And the second thing is, मेरे जो लॉयर्स हैं, मेरे लॉयर्स होंडा सिटी ड्राइव करते हैं and they are very very young, ठीक है। नाउ द थिंग इज कि मैंने उनसे भी पूछा कि सर आपने भी होंडा सिटी क्यों ली, आपकी तो उतनी ज़्यादा उम्र नहीं है। उन्होंने कहा कि देखो हमारा जो प्रोफेशन है ना, हमारा जो बिजनेस है, बहुत बारी ऐसा होता है कि हमारी गाड़ी हमारे ऑफिस के बाहर खड़ी रहती है और हमारी गाड़ी देखकर हमारा जो क्लाइंट है वो हमें जज करता है। क्यों? क्योंकि अगर हम बहुत ही गंदी गाड़ी रखेंगे तो हमारा जो क्लाइंट है वो ये सोचेगा कि ये जो लॉयर्स है ये इनकॉम्पिटेंट है, सो इसलिए हमें गाड़ी अच्छी रखनी पड़ती है। प्लस मैं उनकी गाड़ी में बैठकर ही कोर्ट जा रहा था, तो उन्होंने कहा कि सर देखो जैसे अभी आप, आप बैठे हो ऐसे ही हमारे बाकी क्लाइंट्स भी हमारी गाड़ी में बैठते हैं, तो इस चीज़ से बहुत फ़र्क पड़ता है क्योंकि जब वो हमारी अच्छी गाड़ी में बैठते हैं तो उनको अच्छा फील होता है और वो चीज़ उनको मजबूर करती है कि वो हमारे साथ और ज़्यादा बिजनेस करे। सो आपके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप ये भी देखो कि आपकी गाड़ी में बैठेगा कौन कौन। अगर आप एक गाड़ी खरीद रहे हो और आपको उसके अंदर सिर्फ लड़कियों को बिठाना है, मतलब कॉलेज में गाड़ी घुमानी है, इधर उधर जाना है, अपने दोस्तों को बिठाना है, या सिर्फ आपकी फैमिली ने बैठना है, तो आप महंगी गाड़ी परचेज मत करो, कोई पॉइंट नहीं है उसका। क्यों? क्योंकि आपको आपकी फैमिली मेंबर्स कभी जज नहीं करेंगे, आपको इस बात पे जज नहीं करेंगे कि आपने कितनी महंगी गाड़ी खरीदी है, कितनी सस्ती खरीदी है। स्पेशली रिलेटिव्स की बात नहीं कर रहा हूँ, आपकी एक्चुअल फैमिली की बात कर रहा हूँ जहां पर आप रहते हो, वो लोग आपको जज नहीं करेंगे। तो चाहे आप उनको 10 लाख की गाड़ी में घुमाओ, चाहे आप उनको 4 लाख की गाड़ी में घुमाओ, उनके लिए बात सेम है, उनको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये चीज़ आप समझने की कोशिश करो, इसके बेसिस पर आपकी यूटिलिटी और कंजम्पशन वैल्यू डिफाइन होती है। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है? देखो अगर किसी बंदे की कंजम्पशन वैल्यू बहुत ज़्यादा है, जैसे फॉर सपोज मैंने आपको रियल एस्टेट वाले बंदे का एग्जांपल दिया, अब वहां पर बात यह है क्योंकि उसको क्लाइंट्स बिठाने हैं अपनी गाड़ी के अंदर, क्योंकि उसके क्लाइंट्स उसको पैसा इसलिए देते हैं जब उनको गाड़ी दिखती है, कॉन्फिडेंस आता है। सो इन दैट सिनेरियो उसके लिए उस गाड़ी की कंजम्पशन वैल्यू बहुत ज़्यादा हाई है, इसलिए उस बंदे ने उस गाड़ी के ऊपर छह करोड़ रुपए खर्च करे। क्यों? क्योंकि उसकी कंजम्पशन वैल्यू उससे भी ज़्यादा है। वो उस गाड़ी का यूज़ करके जो कमाएगा वो बहुत बहुत ज़्यादा है, इसलिए उसके लिए उसकी कंजम्पशन वैल्यू बहुत ज़्यादा है। बट अगर आप एक नॉर्मल बंदे हो, आप एक बहुत सिंपल से मिडिल क्लास फैमिली से आते हो, बहुत ज़्यादा अमीर नहीं हो, तो आपके लिए एक महंगी गाड़ी खरीदने का कोई सेंस नहीं बनता। और मैं तो कह रहा हूं अगर आप दो लाख रुपए महीना कमा रहे हो तो चौदह लाख रुपए की गाड़ी मैक्सिमम लो ना, इससे ऊपर आपको जाना ही क्यों है? क्योंकि अगर आप दो लाख रुपए महीना कमा रहे हो तो आपका लाइफस्टाइल भी दो लाख रुपए महीने के हिसाब से ही होगा। और अगर आपका लाइफस्टाइल वैसा है तो आपके बाकी खर्चे भी तो हैं भाई। पैसा जितना बचा सकते हो उतना आप बचा के चलो। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ पे आते हैं जो लोगों को समझ में ही नहीं आती, और ये चीज़ आप कभी भी किसी भी एक्सेल शीट के ऊपर डालकर समझ ही नहीं पाओगे, and that is cost versus convenience. आप देख सकते हो कॉस्ट वर्सेस कन्वीनियंस, इसका मतलब समझने की कोशिश करो सबसे पहले तो। इसका पॉइंट ये होता है कि आपको ना लाइफ में ऐसी बहुत सारी सिचुएशंस मिलेंगी जहां पर आपको ये समझना ज़रूरी है कि यार मैं कॉस्ट को प्रेफर करूं या मैं कन्वीनियंस को प्रेफर करूं। अब ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, देखो कुछ सिनेरियोज में आपके लिए कॉस्ट बड़ी बात नहीं होती है और कुछ सिनेरियोज में आपके लिए कॉस्ट बड़ी बात होती है। एग्जाम्पल, मान लो मैं अपने कॉलेज डेज में मेरे लिए कॉस्ट बहुत ज़्यादा बड़ी बात थी, तो मेरे को अगर कोई चीज़ पचास साठ रुपए में एक जगह से दूसरी जगह पहुंचा रही है और मेरे को दूसरा व्हीकल वही चीज़ दस रुपए में करके दे रहा है, तो मैं दूसरे व्हीकल पे बैठता हूँ। फॉर सपोज मेरे को अगर कहीं जाना है तो मैं मेट्रो में जाना ज़्यादा प्रेफर करूंगा एज कंपेयर टू कैब, क्योंकि मेट्रो के अंदर मेरा वो ट्रैवल सस्ते में हो रहा है और मेरे को उतनी ज़्यादा हेडेक नहीं लेनी पड़ती है। मैं आज भी मेट्रो का यूज़ करता हूँ, रीज़न बीइंग क्योंकि मेरे लिए बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट भी है और मेरे पैसे बचते हैं, सबसे बड़ी बात वो है। सेकेंड चीज़ देखो, कुछ सिनेरियोज के अंदर आपके लिए कन्वीनियंस बहुत ज़्यादा मैटर करती है और ये भी इंपॉर्टेंट है। मैं बताता हूँ आपको, अगर मेरे को किसी ऐसी जगह पर जाना है जो कि मेट्रो स्टेशन से दूर है, मैं आपको अपना एक रियल लाइफ का हिसाब बताता हूँ, आपको उससे समझ में आएगा। मेरे को जब भी कहीं पे ट्रैवल करना होता है, कहीं भी जाना होता है, किसी से मिलने भी जाना होता है, तो उस सिनेरियो के अंदर मैं सबसे पहले वो लोकेशन खोल कर देखता हूँ गूगल मैप्स पर, और अगर उसमें मेरे को दिखता है कि यार इस लोकेशन के बहुत ही पास कोई मेट्रो स्टेशन है, तो मैं मेट्रो लेकर ही उस जगह पर जाऊंगा। दो रीजंस हैं, पहला पैसे बचते हैं, दूसरा मेरा एफर्ट बचता है, मेरे को गाड़ी चलाकर जाना नहीं, और सबसे मज़ेदार बात तो ये है कि आप ट्रैफिक को डॉज कर देते हो। तो उस सिनेरियो के अंदर मेरे पास जब एक ऑप्शन अवेलेबल है मेट्रो का, तो मैं मेट्रो करूंगा ना, क्योंकि वहां पर मेरी कॉस्ट भी बच रही है और शायद मेरे लिए वो कन्वीनियंट भी है। बट अगर मेरे को किसी ऐसी जगह पर जाना है जहां से मेट्रो स्टेशन बहुत ही ज़्यादा दूर है, तो इन दैट सिनेरियो मैं हमेशा कैब करूंगा। रीज़न बीइंग, क्योंकि यहाँ पर मेरे लिए कॉस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, यहाँ पर मेरे लिए कन्वीनियंस इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि मेरे को पहले मेट्रो स्टेशन जाना पड़ेगा, फिर मेट्रो में बैठना पड़ेगा, फिर वहां से उतर के मेरे को दोबारा कैब या ऑटो या कुछ ना कुछ करना पड़ेगा उस लोकेशन पे पहुंचने के लिए। सो इट्स बेटर कि मैं उतना हैसल लेने की बजाय सीधा एक कैब कर लूँ। तो आपको अपनी लाइफ के अंदर ये चीज़ समझना बहुत ज़रूरी है कि मेरे को कहाँ पर मेरे लिए कॉस्ट इंपॉर्टेंट है। मतलब अगर जेब में आपके पैसे कम है तो आपके लिए कॉस्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाती है, और अगर आपके पास जेब में पैसे ज़्यादा हैं बट आपके पास टाइम कम है तो इन दैट सिनेरियो आपके लिए कन्वीनियंस ज़्यादा मैटर करती है। जैसे आज की डेट में मेरे पास टाइम कम होता है कंपेरेटिवली, तो मेरे लिए कॉस्ट उतनी मैटर नहीं करती। मैं कहता हूँ मेरे पचास रुपये की जगह तीन सौ रुपये भी लग जाए, मेरे को फ़र्क नहीं पड़ता। क्यों? क्योंकि मेरे लिए जो टाइम है वो ज़्यादा मैटर करता है कि यहाँ पे मैं मेट्रो में जाऊँगा, वहाँ से उतरूंगा और फिर ये सारी दस चीज़ें करूँगा। बट आपके लिए ये चीज़ समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि एज अ पर्सन अगर आपका काम चल रहा है तो आपको क्यों परचेज करनी है कार। देखो, अनटिल अनलेस आपकी फैमिली है, आपकी वाइफ है, बहुत सारे लोग हैं फैमिली में, तब तक आपके लिए गाड़ी लेने का मतलब नहीं बनता if you are a single person. मैं आपको बताता हूँ, देखो ऑप्शंस ना ये एक ऐसी चीज़ है जिसको ना हम लोग डिसरिगार्ड करते हैं लाइफ में हमेशा, और हमें करना चाहिए। क्यों? क्योंकि हम लोग जब डिसीजन लेते हैं ना, हम लोग इमोशनली लेते हैं। हमें लगता है यार हमारे कॉलेज में तो उसके पास गाड़ी है, अरे यार मेरे ऑफिस में तो इसके पास गाड़ी है, उसके पास गाड़ी है, मेरे को भी चाहिए, मैं गाड़ी से नहीं आऊँगा, मैं मेट्रो से आऊँगा, तो वो क्या सोचेगा मेरे बारे में। भाई देखो, सच्चाई ये है कि आपके बारे में कोई कुछ भी सोचे उससे आपकी ज़िंदगी में कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। रीज़न, क्योंकि देखो जब आपके पास पैसे होते हैं ना, आपका बैंक अकाउंट भरा हुआ है, तो आप ना मन से खुश होते हो। आप किसी और को इंप्रेस करने के लिए अपना अकाउंट खाली कर दोगे तो आप उसको तो खुश कर दोगे, उसे शायद फर्क भी ना पड़े, बट आप मन से उदास हो जाओगे। तो क्या फ़ायदा है बीस लाख की गाड़ी में घूमकर हर महीने ईएमआई की सरदर्दी पालने से बेटर है कि आप एक ऐसा डिसीजन लो जो आपके लिए बहुत ज़्यादा हैवी भी नहीं पड़ रहा। वाई? देखो, अगर आपने चौदह लाख रुपए की गाड़ी खरीदी है ना, आपके दो लाख रुपए की इनकम है, तो ये जो है ये आपके लिए मैनेजेबल है। आप ये चौदह लाख रुपए आराम से मैनेज कर सकते हो क्योंकि इसका ईएमआई अमाउंट बहुत कम बनेगा। और प्लस क्योंकि आपकी दो लाख रुपए की इनकम है और आपने इसको इंटू सेवन कर दिया, यानी करीब करीब चौदह लाख रुपए, तो एक साल के अंदर अंदर आप टेक्निकली इस गाड़ी को अफोर्ड कर सकते हो अगर आप पूरा का पूरा अमाउंट नहीं दे रहे हो। मैं वैसे कह रहा हूं, मतलब ईएमआई सिनेरियोज में अगर आप नहीं जा रहे हो तो स्टिल आप एक साल के अंदर अंदर चौदह लाख रुपए की गाड़ी अफोर्ड कर सकते हो अगर आप दो लाख रुपए महीना कमा रहे हो। क्यों? क्योंकि आपकी सालाना इनकम ट्वेंटी फोर लाख के आसपास बैठ रही है, तो उसमें से आप चौदह लाख रुपए आराम से निकाल सकते हो गाड़ी के लिए। दिस इज द पॉइंट. ये चीज़ आपके लिए समझनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि देखो, आप पहले खुद को तो देखो, मतलब आप ये कंसिडर करो कि मैं अभी लाइफ के कौन से स्टेज में हूँ। अगर आप स्टूडेंट लाइफ में हो तो आपको गाड़ी क्यों चाहिए? अगर आपके पास पैसा है भी गाड़ी लेने का तो मत लो, वो पैसा आप कहीं और लगाओ। रीजन बीइंग क्योंकि आपकी यूटिलिटी नहीं है। देखो, गाड़ी का पॉइंट होता है यूटिलिटी का, until and unless you are a businessman और आपको बिजनेस के पर्पस के लिए गाड़ी चाहिए। क्योंकि अगर आपकी utility as a student metro से सॉल्व हो रही है, ऑटो से सॉल्व हो रही है, तो आपको गाड़ी क्यों लेनी है? मेक्स नो सेंस, क्योंकि गाड़ी में आपका पैसा एक जगह पर फंस जाता है और वो आपको पैसा कमाकर कभी देगा नहीं। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये होती है जो लोग कंसिडर नहीं करते, वो होती है ऑप्शंस। देखो ऑप्शंस में क्या होता है ना, ऑप्शंस में लोग एक चीज़ समझना भूल जाते हैं कि वो देखते हैं कि हमारे पास गाड़ियों में कौन से ऑप्शन है, बजाय कि उनको ये देखना चाहिए कि हमारे पास ट्रैवल में कितने ऑप्शंस हैं। क्योंकि अगर आपके पास ट्रैवलिंग ऑप्शंस बहुत सारे अवेलेबल हैं, जैसे मान लो दिल्ली के अंदर, मैं आपको दिल्ली का बताता हूँ, दिल्ली में मेट्रो भी है, दिल्ली में आपको रैपिडो भी मिल जाएगी जिसमें आप ऑटो या फिर आप बाइक कर लो, ठीक है, और दिल्ली के अंदर आप कार भी चला सकते हो, हालांकि ट्रैफिक है बट इतना भी ज़्यादा नहीं है जितना मुंबई में होता है। <laughs> खैर, तो आप ये समझने की कोशिश करो कि आपके पास ऑप्शंस बहुत सारे हैं। तो जब आपके पास ऑप्शंस ज़्यादा होते हैं तो इन दैट सिनेरियो आप पहले अपनी पोजीशन कंसिडर करो, अपनी पोजीशन देखो आप financial क्या है। अगर आपकी पोजीशन अलाउ नहीं कर रही गाड़ी लेना तो प्लीज़ आप उस गाड़ी को परचेज मत करो। और अगर आप ये सोच रहे हो, बहुत सारे लोगों के मन में ये भी आ रहा होगा कि हाँ हाँ मैं ना गाड़ी नहीं लूंगा, मैं वो गाड़ी के पैसे पूरे बचा कर ना उसे मैं म्यूचुअल फंड्स में डाल दूंगा, स्टॉक्स में डाल दूंगा और वहां से मेरे को बहुत ज़बरदस्त रिटर्न्स आ जाएंगे। तो देखो, पहली बात आप ये अप्रोच मत रखो। रीज़न बीइंग, अगर आप गाड़ी सिर्फ इसलिए नहीं खरीद रहे हो कि आप वो पैसे बचाकर उसको कहीं पर इन्वेस्ट करके बहुत ज़बरदस्त रिटर्न्स निकाल लोगे, तो इन दैट सिनेरियो ना मैं बताता हूँ आपको बहुत ज़्यादा दुख होने वाला है। रीज़न बीइंग, मान लो आपने गाड़ी नहीं खरीदी और वो पैसा आपने मार्केट में इन्वेस्ट कर दिया और आपको रिटर्न्स नहीं आए फॉर सपोज, या उतने रिटर्न्स नहीं आए जितने आपने सोचे थे, तो आप डबल दुखी हो जाओगे। क्यों? क्योंकि आपने गाड़ी भी नहीं ली और आपने पैसा भी गंवा दिया। तो प्लीज़ इस अप्रोच को कंसिडर करते हुए गाड़ी लेने का या फिर ओला या उबर से जाने का डिसीजन मत लो। आपका डिसीजन इस चीज़ पर बेस्ड होना चाहिए कि आपकी यूटिलिटी क्या है, आपकी financial पोजीशन क्या है, एंड मोस्ट इंपॉर्टेंटली आपकी जो financial पोजीशन है आप उसको डिस्टर्ब करके अपनी कार परचेज मत करो। आप उतनी ही कार परचेज करो, उतने की ही गाड़ी लो जितनी गाड़ी आपके ऊपर बहुत ज़्यादा लोड ना डाल रही हो, which is seven X of your income. I hope कि इस वीडियो से आपने बहुत सारी ऐसी चीज़ें सीखी हो जो आपको कोई नहीं बताता। अगर आपने इस वीडियो से कुछ भी वैल्यूएबल सीखा हो तो इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपसे ऐसी पावरफुल वीडियोस कभी भी मिस ना हो।